नमस्कार दोस्तों, स्वागत आप सभी का। दोस्तों, hssc भर्तियां हैं जितनी भी, उसमें जो देरी होती है उसके बारे में पंजाब एंड हरियाणा हाईकोर्ट के चीफ जस्टिस रविशंकर झा है, उनका एक बयान आया है कि क्यों देरी हो रही है और कौन लापरवाही कर रहा है और किसकी वजह से कोर्ट का और कमीशन का टाइम बर्बाद हो रहा है और बच्चों को परेशान होना पड़ रहा है। तो यदि आप कंप्लीट डिटेल जानना चाहते हैं तो वीडियो को लास्ट तक और ध्यान से ज़रूर देखें और अपनी राय भी कमेंट करके ज़रूर बताएं कि क्या यह सही है या गलत है। और इस वीडियो को लाइक और अपने दोस्तों के साथ शेयर करना बिल्कुल भी ना भूलें। तो चलिए दोस्तों, दिखा देता हूँ मैं आपको क्या नई अपडेट आई है। तो दोस्तों, ये एक अपडेट है। सबसे पहले मैं आपको दिखा देता हूँ मामला क्या है, उसके बाद बताऊंगा कि ये क्यों कमेंट किया गया है। देखो, ये मामला है hssc की एक भर्ती थी 2019 में, कौशल विकास एवं औद्योगिक प्रशिक्षण विभाग में फूड प्रोडक्शन इंस्ट्रक्टर की एक भर्ती आई थी। तो उसमें क्या था, ऑनलाइन फॉर्म भरे गए थे। उसके बाद एक कोई जो अपील करता है जिसने केस किया था, उसने क्या किया, रिटन टेस्ट भी पास कर लिया। अब क्या हुआ, आयोग ने उसका रिजल्ट है वो 25 फरवरी 2022 को वेबसाइट पे अपलोड कर दिया और उस नोटिस में यह भी लिख दिया कि आपको अपने डॉक्यूमेंट है वो ऑनलाइन अपलोड करने हैं, यानी कि जो जितने भी डॉक्यूमेंट है उनको ऑनलाइन मोड पे अपलोड करना था। उसके बाद स्क्रूटनी फार्म जमा करना था। तो उसके बाद फार्मों की जो डॉक्यूमेंट है वेरिफिकेशन वो ऑनलाइन की गई थी। अब क्या है, जो अपील करता है उसने क्या किया, आवश्यक जो दस्तावेज़ थे, डॉक्यूमेंट थे, वो उस पर अपलोड नहीं किए और उसकी उम्मीदवारी रद्द कर दी गई, यानी कि उसको बाहर कर दिया गया। उसने हो सकता है कि उसको पता नहीं चला या जो भी कारण था, उसको उस चक्कर में बाहर कर दिया। तो उसने क्या किया, जाके कोर्ट में केस कर दिया जी कि मैं सेलेक्ट था लेकिन मेरे को बाहर क्यों कर दिया गया। हालांकि उसका रिजल्ट में नाम था, लेकिन जो डॉक्यूमेंट वेरिफिकेशन थी उसमें ऑनलाइन डॉक्यूमेंट अपलोड करने थे, जो कि उसने अपलोड नहीं किए, तो इस वजह से उसको बाहर किया गया था। तो उसने जाके कोर्ट में केस कर दिया कि मेरे को बाहर क्यों किया गया। तो कोर्ट ने क्या है, hssc से जो देखा डाटा, तो उसमें पता चला कि उन्होंने नोटिस में ये लिख रखा था कि आपको डॉक्यूमेंट अपलोड करने हैं। तो hssc यदि कोई डोको नोटिस में कोई बात लिख देती है और वो काम आप नहीं करते हैं तो उसके ऊपर आप केस नहीं कर सकते। पहली चीज़ तो ये ध्यान रखें, उस पर आप टाइम और पैसे बर्बाद बिल्कुल भी ना करें। आप अपनी जो भी है फार्म भर रखा है और आपको लग रहा है कि आपका हो जाएगा सिलेक्शन या फिर उम्मीद है, तो आप साइट समय समय पे वेबसाइट पे विजिट करते रहें या फिर जो है सोशल मीडिया के ज़रिए किसी भी तरीके से अपना पूरा ध्यान रखें। तो ये मामला था, इसके बारे में जो है चीफ जस्टिस साहब है रविशंकर झा और जस्टिस अरुण पल्ली की खंडपीठ में जो है ये बयान दिया गया है कि इस टाइप से आप यदि टाइम बर्बाद करोगे तो क्या होगा, चयन प्रक्रिया में लापरवाही बरतने वालों को कोर्ट से राहत की मांग करनी चाहिए। यहाँ पे ये बताया गया है, हाई कोर्ट की टिप्पणी है। तो इस टाइप से टाइम बर्बाद ना करें, अपनी सब चीज़ों का ध्यान रखें। बाकी आपकी जो भी राय है आप कमेंट करके ज़रूर बताएं। आपने ये वीडियो यहाँ तक देखी, आपका बहुत बहुत धन्यवाद।